नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel study with Sachin sir में। आज की इस वीडियो में हम मॉडल प्रैक्टिस सेट फोर करने वाले हैं। इस वीडियो में भी हम टॉप फिफ्टी रीजनिंग के क्वेश्चन देखेंगे। इसके पहले मैंने रीजनिंग के तीन वीडियो बना दिया है, जिसमें मैंने फिफ्टी फिफ्टी क्वेश्चन कवर किए हैं। तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखिए, उसमें आपको पचास रीजनिंग मिल जाएगी हर वीडियो में, तो वहाँ से आप वन फिफ्टी रीजनिंग कंप्लीट कर सकते हैं। तो चलिए क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट करते हैं। बताइए कि इसमें कौन सा ऑप्शन बिल्कुल राइट होगा। चलिए भाई बताइए कौन सा ऑप्शन राइट होगा। तो ध्यान से देखिए, काफ़ी आसान है, ज़्यादा कठिन नहीं है। तो आपका ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए इसके बाद देखते हैं आगे का question. Question number two. Question number two में बताएंगे कौन सा उत्तर सही होगा। क्वेश्चन नंबर टू में आपका ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आप समझ रहे होंगे क्यों ऐसा होगा, अगर दिक्कत हो तो बताइए। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री में, क्वेश्चन नंबर थ्री में जल्दी से बताएं कौन सा उत्तर सही होगा। आपकी तैयारी इतनी बेहतर हो चुकी होगी कि आप इसको देखते मान तुरंत बता देंगे कि इसका उत्तर क्या होगा। ठीक, हम जान रहे हैं आप पढ़ने में बहुत ठीक ठाक है, बहुत तेज़ हैं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा। फोर का क्या होगा जी, फोर का भी थ्री हो जाएगा। फाइव को बताएंगे जल्दी से, फाइव का ऑप्शन नंबर फोर। ठीक, चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स कौन बताएगा भाई? Question number six, question number six का ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल राइट आंसर होगा। ठीक, question number seven, question number seven, seven का कौन बताएगा? ऑप्शन नंबर थ्री। ठीक, समझ रहे हैं, कोई दिक्कत? चलो भाई आगे का चलते हैं, हम क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन का ऑप्शन नंबर थ्री। चलिए सेवन का थ्री कहाँ से चलाता है सीरीज? क्वेश्चन नंबर सेवन जल्दी से बताइए इसका उत्तर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन में आप ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल राइट आंसर होगा। चलिए आगे देखते हैं। Question number eight, question number eight में कौन सा विकल्प सही होगा? Question number eight, question number eight, question number eight में आपका दूसरा ऑप्शन राइट हो जाएगा। Question number nine, question number nine में क्या होगा जी? क्वेश्चन नंबर नाइन में ध्यान से देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइन में आपका पहला ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन, टेन में बताएंगे तो टेन में आपका ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल right answer. Question number eleven बताइए, इलेवन में आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा? क्वेश्चन नंबर इलेवन में आपका तीसरा ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ट्वेल्व यानी बारह में, बारह में आपका तीसरा ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह, तेरह में आपका कौन सा विकल्प सही होगा? तेरह का भी आपका दूसरा ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, question number fourteen, question number fourteen में आपका तीसरा ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं फिफ्टीन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में आपका कौन सा उत्तर सही होगा? क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में आपका फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, चलिए आगे के क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह बताइए कि इसका उत्तर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर सोलह, सोलह का सही ऑप्शन क्या होगा? तो इसमें ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। सत्रह देखते हैं, सत्रह नंबर में बताइए जल्दी से इसका कौन सा विकल्प सही होगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन, सेवेंटीन में कौन सा ऑप्शन सही होने वाला है? तो सेवेंटीन का आपका दूसरा विकल्प बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, चलिए उसके बाद question number eighteen, question number eighteen, eighteen में कौन सा विकल्प सही होगा? क्वेश्चन नंबर अठारह, क्वेश्चन नंबर अठारह में आपका चौथा ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए, उन्नीस, उन्नीस, उन्नीस कौन बताएगा भाई? क्वेश्चन नंबर उन्नीस, क्वेश्चन नंबर उन्नीस, उन्नीस में कौन सा सही होगा जी? क्वेश्चन नंबर उन्नीस, उन्नीस का ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस, बीस में बताइए क्या होगा। बीस, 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 तो ध्यान से देखेंगे तो इसका पहला ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, ट्वेंटी वन में चलते हैं। ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन भी, twenty one, twenty one, twenty one, twenty one का आपका पहला ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी टू बताइए, ट्वेंटी टू बताएंगे भाई, ट्वेंटी टू इसमें कौन सा उत्तर सही होगा? ट्वेंटी टू का आपका दूसरा विकल्प बिल्कुल राइट आंसर होने वाला है। ट्वेंटी थ्री बताइए, twenty three, twenty three, twenty three में कौन सा विकल्प सही होगा? Twenty three, twenty three, twenty three का ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी फाइव का बताएंगे भाई, ट्वेंटी फोर, अच्छा ट्वेंटी फोर का बताइए, ट्वेंटी फोर का ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल राइट आंसर। ट्वेंटी फाइव बताइए, ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव का कौन सा विकल्प सही होगा? ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव का ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। ट्वेंटी सिक्स में बताएंगे कौन सा विकल्प सही होगा। ट्वेंटी सिक्स भाई ध्यान से देखें तो पहला ऑप्शन सही होगा। ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन का ऑप्शन नंबर थ्री सही होगा। Twenty eight, twenty eight, twenty eight, twenty eight, twenty eight, twenty eight का भी ऑप्शन नंबर थ्री सही होगा। ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन का बताइए भाई, ट्वेंटी नाइन का भी ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल राइट आंसर। थर्टी, थर्टी का क्या होगा? ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल राइट आंसर। थर्टी वन देखिए, थर्टी वन कहाँ है जी? Thirty one, thirty two, thirty one बताइए, थर्टी वन, थर्टी वन का आपका ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल राइट आंसर होगा। थर्टी टू बताइए, थर्टी टू इसमें भी आपका थर्टी टू देखिए कहाँ है, इसका विकल्प ये दिया है, थर्टी टू का ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। थर्टी थ्री बताइए, थर्टी थ्री, थर्टी थ्री का ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल राइट आंसर होगा। Thirty four, thirty four, thirty four बताएंगे, थर्टी फोर, थर्टी फाइव, जल्दी बताइए। थर्टी फोर का option number two. Thirty five, thirty five का क्या सही होगा जी? थर्टी फाइव, थर्टी फाइव का ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल राइट आंसर होगा। आगे चलते हैं, thirty six, thirty six, thirty six का ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। थर्टी सेवन, थर्टी सेवन का ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल राइट आंसर होगा। आगे चलते हैं, thirty eight, thirty eight number question का उत्तर बताएंगे। थर्टी एट, इसमें आपका पहला विकल्प सही होगा। थर्टी नाइन, थर्टी नाइन का आपका पहला विकल्प सही हो जाएगा। फोर्टी, चालीस नंबर का उत्तर बताइए। चालीस नंबर, क्वेश्चन नंबर फोर्टी, फोर्टी में आपका कौन सा विकल्प सही होगा? फोर्टी में option number one, forty, forty option number one नहीं लग रहा है। फोर्टी में आपका option number three, option number three बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, थ्री होगा। चलिए इसके बाद चलते हैं फोर्टी वन में। तो फोर्टी वन में आप बताइए कौन सा उत्तर सही होगा। Forty one, forty one, forty one, forty one में आपका पहला ऑप्शन सही होगा। फोर्टी टू, फोर्टी टू में आपका दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। फोर्टी थ्री, फोर्टी थ्री में आपका तीसरा विकल्प सही है। फोर्टी फोर, फोर्टी फोर में भी आपका तीसरा ऑप्शन सही है। फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव में आपका चौथा ऑप्शन राइट है। ठीक, काफ़ी आसान है, ज़्यादा कठिन नहीं है, आप समझ गए होंगे। चलिए फोर्टी सिक्स में देखते हैं। फोर्टी सिक्स में कौन सा विकल्प सही होगा जी? फोर्टी सिक्स बताइए, आपका तीसरा विकल्प सही हो जाएगा। फोर्टी सेवन तीसरा विकल्प इसमें भी सही हो जाएगा। फोर्टी एट चौथा, फोर्टी नाइन चौथा, फिफ्टी, फिफ्टी का ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल राइट आंसर होगा। तो ये थे आज रीजनिंग के काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल, और इन सवालों को आप दोबारा देखिए, तिबारा देखिए, जितनी बार हो सके उतनी बार आप देखिए। अगर आपको ना समझ आए तो आप ज़रूर पूछिए, और अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट में बताइएगा। उसके अलावा मिलते हैं किसी और वीडियो में। इसके पहले का वीडियो आपने नहीं देखा तो उसको ज़रूर देख लीजिएगा। चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।